हेलो स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं heating effect of current. Heating effect of current हमने पीछे क्लास में पढ़ा कि किस प्रकार से करंट का फ्लो होता है और अगर करंट का फ्लो होता है तो किसी भी कंडक्टर में जब करंट का फ्लो होता है तो करंट को रोकने के लिए, करंट को कम करने के लिए कुछ एलिमेंट होते हैं जिनको हमने पढ़ा है इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस। तो जब आपका किसी भी कंडक्टर में करंट का फ्लो होता है तो उसके क्या-क्या इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो अभी हमने पढ़ना है हीटिंग इफ़ेक्ट, आगे हम पढ़ेंगे मैग्नेटिक इफ़ेक्ट ऑफ करंट। तो करंट जब फ्लो होता है किसी कंडक्टर में तो कई सारे इफ़ेक्ट क्रिएट करता है, जिसमें से एक टॉपिक हमने पढ़ना है हीटिंग इफ़ेक्ट। हम सभी ने देखा है डे टू डे लाइफ में जब भी हम किसी वायर से करंट को फ्लो कराते हैं तो कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि जो वायर हमारा है धीरे-धीरे आपका गर्म होता रहता है। तो हम ये बोलते हैं कि वायर गर्म हो रहा है, इसका अर्थ है कि वायर आपका हीट हो रहा है। तो इसका मतलब जब करंट आपका फ्लो होता है तभी आपका वायर हीट होता है। तो बोल सकते हैं कि करंट आपका कौन सा इफेक्ट क्रिएट करता है, हीटिंग इफेक्ट क्रिएट करता है। जो आपका करंट हीटिंग इफेक्ट क्रिएट करता है तो उस हीट की वैल्यू कितनी हो सकती है। जैसे <clears throat> हमने ये भी देखा पीछे क्लास में, या हम अगर एक्सपेरिमेंट करें किसी भी कंडक्टर में, जब आप करंट की वैल्यू ज़्यादा करते जाएंगे आप देखेंगे जो आपका वायर है धीरे-धीरे ज़्यादा गर्म होगा। नॉर्मली आप देखते हैं जहाँ पे करंट ज़्यादा होता है, हाई वोल्टेज का करंट होता है, वहाँ पे आप देखिए तो जो हीटिंग इफ़ेक्ट है, मतलब जो वायर का हीट है वो आपका ज़्यादा होता है। तो मैं बोल सकता हूँ अगर हीटिंग इफ़ेक्ट में मान लिया हीट आपका क्या है, एच है, तो हीट आपका किसके प्रोपोर्शनल होता है, ये आई स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। मतलब अगर करंट की वैल्यू थोड़ा सा भी बढ़ाया जाए तो उसके स्क्वायर के इक्वल आपका हीट क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। और उस वायर में टोटल जो रेजिस्टेंस है उसके भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब किसी वायर में जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस रहेगा उस वायर में उतना ही ज़्यादा क्या होगा, हीट होगा। ठीक है, जितना ज़्यादा हीट, रेजिस्टेंस का मतलब होता है कि रुकावट ज़्यादा रहे, और ज़्यादा रुकावट रहेगा तो एक तरह से फ्रिक्शनल आपका ज़्यादा होता है। कर जो चार्ज आपके होते हैं, चार्ज बहुत ही ज़्यादा रेजिस्टेंस से टकराते हैं, एलिमेंट से टकराते हैं, तो हीट ज़्यादा क्रिएट होता है। तो हम ये बोलते हैं हीट आपका किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, आर के। इसके बाद कितने टाइम तक आपका करंट फ्लो हो रहा है तो टाइम पर भी आपका डिपेंड करता है, तो हीट आपका डिपेंड करता है टाइम पर। तो हीट तीन एलिमेंट पर डिपेंड करता है, करंट पर, रेजिस्टेंस पर और टाइम पर। अगर तीनों कंबाइन किया जाए तो हम लिखेंगे I square R into T, या हम बोल सकते हैं H equal to I square R T. ये जो आपका है H equal to I square R T ये किसी भी कंडक्टर में करंट फ्लो करने पर जो हीट क्रिएट होता है वो आपका है। इसको जूल ने एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू बताया था, इसलिए इसका जो यूनिट होता है ये आपका जूल हो जाता है। अगर इसको कैलोरी में चेंज करना चाहें तो हम 4.18 या 4.2 से डिवाइड भी करते हैं, तो इसको 4.18 भी बोल सकते हैं, इतना कैलोरी हो जाएगा। तो ये तो हमने डायरेक्टली बता दिया कि इस प्रकार से हीट आपका क्रिएट होता है, लेकिन ये जो फार्मूला हमने निकाला है तो ये फार्मूला कहाँ से आया है, इसका प्रूफ भी हमें पता होना चाहिए। तो थोड़ा सा हम इसको ध्यान दें, जैसे भाई किसी भी कंडक्टर में हीट कहाँ से आता है, तो हम ये बोलते हैं कि जो चार्ज को हम फ्लो करा रहे हैं वही चार्ज को फ्लो कराने में जो एनर्जी खर्च होती है वही एनर्जी ही आपका क्या है, हीट है। जैसे जब हम चार्ज को किसी कंडक्टर में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाते थे तो हम ये बोलते थे कि हमारा जो वर्क डन है वो कितना होता था, V into Q. याद होगा आपको पोटेंशियल मैंने बताया V equal to W by Q. तो अगर W की वैल्यू निकालेंगे Q का मल्टीप्लाई हो जाएगा W equal to V into Q. ये W क्या होता था, ये टोटल वर्क डन होता था किसी चार्ज को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ले जाने में। ये जो वर्क डन है यही वर्क डन किसमें आपका बदलता है, हीट में बदलता है। मतलब जब हम चार्ज को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक लेकर जाते हैं, चार्ज को ले जाने का मतलब करंट को फ्लो कराते हैं, और जब करंट को फ्लो कराते हैं तो हम कुछ वर्क करते हैं और यही वर्क किसमें कन्वर्ट होता है, हीट में कन्वर्ट होता है। तो मैं इसी वर्क डन को क्या बोल सकता हूँ, हीट है। तो एच इक्वल टू हमारा क्या हो जाता है, we into Q. और हमने ये भी पढ़ा है कि जो आपका क्यू की वैल्यू होती है, क्यू इक्वल टू होता है आई इंटू टी। क्या होता है, आई इंटू टी, मतलब पर सेकंड जितना आपका, हमने ये पढ़ा है I equal to Q by T, कि पर सेकंड जितना चार्ज आपका फ्लो होता है वही आपका करंट है। तो क्यू की वैल्यू निकालेंगे तो क्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, आई इंटू टी। तो इस क्यू के प्लेस पे ये लिख सकते हैं। और देखिए भी की वैल्यू क्या होता है, भी हमने ओम्स लॉ में पढ़ा है, भी इक्वल टू क्या होता है, आई अपान आर. तो इसको मैं सॉरी I into are, तो मैं भी के प्लेस पे लिख सकता हूँ आई इंटू are. तो हमारा जो फार्मूला बनेगा I into I equal to I square R T. तो इसी के हेल्प से हम ये बोल सकते हैं कि एच किस पर डिपेंड कर रहा है, आई स्क्वायर पर, एच किस पर डिपेंड कर रहा है, आर पर, एच किस पर डिपेंड कर रहा है, टी पर। तो ये याद रखें कि किसी भी कंडक्टर में जब हम करंट को फ्लो कराते हैं तो उस वो आपका कंडक्टर गर्म होता है, उसमें एक हीट क्रिएट होता है, उस हीट की वैल्यू होती है I square into R into T. ठीक, इसका यूनिट हम क्या बोलेंगे, जूल बोलेंगे। आगे आपका आता है कि इलेक्ट्रिक पावर क्या हो सकता है। एक और हमारा एक टॉपिक है इलेक्ट्रिक पावर, उसे हम क्या बोलेंगे, कैसे हम इलेक्ट्रिक पावर को डिफाइन करेंगे।
इलेक्ट्रिक पावर का मतलब क्या होता है? बेसिकली हम ये बोल सकते हैं कि जब हम किसी भी कंडक्टर में करंट को फ्लो कराते हैं तो उस कंडक्टर में फ्लो कराने में पर सेकेंड जो एनर्जी खर्च होती है, पर सेकेंड जो एनर्जी खर्च होती है कि एक सेकेंड में जैसे मेरे पास एक वायर है, यहाँ से करंट चलना स्टार्ट हुआ, आई इस प्लेस तक पहुँचा, ए से बी तक। तो ए से बी तक जब करंट पहुँच रहा है तो हमने कुछ वर्क डन किया होगा, तभी ये आपका करंट यहाँ से यहाँ तक जा रहा है। तो एक सेकेंड में कितना आपका इलेक्ट्रिक पावर या एक सेकेंड में कितना आपका हीट क्रिएट हो रहा है, एक सेकेंड में कितना आप वर्क डन कर रहे हैं, वही वर्क ही आपका क्या है, इलेक्ट्रिक पावर है। तो हम डेफिनेशन बोलते हैं the rate of flow of electric heating या इलेक्ट्रिक या वर्क डन बोल सकते हैं कि पर सेकेंड जितना आपका वर्क डन हम करते हैं वही वर्क डन ही आपका क्या है, पावर है। और पर सेकेंड कर रहे हैं इसका मतलब हमारा फार्मूला क्या बन जाएगा, P equal to W upon T. W क्या है, डब्लू आपका वर्क डन है। और वर्क डन अभी मैंने देखा वर्क डन किसके इक्वल होता है, हीट के इक्वल होता है। तो हमारा फार्मूला क्या बन जाएगा, एच की वैल्यू अभी हमने निकाला, एच की वैल्यू हमने निकाला है I square R into T divide by T. तो आप देख रहे हो ये कैंसिल हो गया, P equal to I square R. ये फार्मूला आपका होता है इलेक्ट्रिक पावर का। तो इस इलेक्ट्रिक पावर का जब हम यूनिट निकालते हैं, यूनिट में देखिए ये आपका क्या था, डब्लू, ये आपका जूल था, और ये टी आपका क्या है, सेकेंड। इसको हम एक और नाम देते हैं वाट। तो बेसिकली इसी का यूज हम करते हैं, जूल पर सेकेंड भी बोल सकते हैं, वाट भी बोल सकते हैं, ठीक। अब ये जो फार्मूला हमने अभी देखा, दोनों फार्मूला हीट का और पावर का, इसको हम कई सारे फार्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे जैसे अभी मैंने आपको हीट का फार्मूला बताया, H equal to I square R into T. इसको हम कई सारे फार्मूला में कन्वर्ट कर सकते हैं। चूँकि न्यूमेरिकल में आपको केवल I R T पर बेसिस पे क्वेश्चन नहीं आएंगे, पोटेंशियल भी दिया रहेगा, रेजिस्टेंस भी दिया रहेगा, करंट भी दिया रहेगा, तो कैसे हम कन्वर्ट करें। अब हमने ये पढ़ा हुआ है चूँकि V equal to कितना होता है, आई इंटू are, या हम I equal to लिखें तो V upon are बोल सकते हैं, I equal to V upon R बोल सकते हैं। तो इस आई के प्लेस पे अगर हम V upon are लिखें तो लिख सकते हैं V square upon R square, चूँकि स्क्वायर है, इंटू देखिए are into two ये कैंसिल हो गया, एच इक्वल टू क्या आ गया, V square upon R T. तो एक फार्मूला ये भी बन गया, ठीक। और हम ये भी देखें, अगर मैं आर की वैल्यू निकालूं तो we upon आई बोल सकता हूँ। तो इस प्ले, इसके प्लेस पे मैं ये लिख सकता हूँ, जैसे ये आई स्क्वायर तो है ही, लेकिन आर के प्लेस में मैं क्या लिख दूँ, आर के प्लेस पे लिख दूँ we upon I.
और इंटू आपका टी रहे। तो आप देखिए ये कैंसिल हो जाएगा, आपको मिलेगा क्या, H equal to V into I into T. एक और फार्मूला बन गया। तो ये तीन फार्मूला ही ये आपको यूज में मिलेंगे। अगर हम इसी से पावर का फार्मूला निकालें तो पावर का हमने फार्मूला क्या देखा था, पावर का फार्मूला देखा था एच अपान टी। तो अगर मैं इसके हेल्प से निकालूं तो <clears throat> I square R T upon T cancel हो जाएगा, आपको कितना मिल जाएगा आई स्क्वायर इंटू आर. तो एक फार्मूला ये बन गया। और दूसरा फार्मूला अगर हम निकालना चाहें, हम इसको देखें तो ये क्या है, V square upon R into T whole upon हम क्या, चूँकि एच अपान टी है तो अपान में क्या लिख सकता हूँ टी, ये कैंसिल हो गया तो पी इक्वल टू आ जाएगा वी स्क्वायर अपान आर. इसी प्रकार से आप और फार्मूला बना सकते हैं इसके हेल्प से। ये आपका क्या है, वी आई टी अपान, ये आपका टी है अपान में, चूँकि एच अपान टी है तो मैं इसको अपान टी करके इसको कैंसिल कर सकता हूँ, P equal to V into I. तो ये जितने भी फार्मूला आपके हैं पावर के, हीट के, ये आपके एग्जाम में आते हैं। इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आपको सबसे ज़्यादा मिलेंगे, तो ये आपका तैयार रहे। तो आज हमने हीटिंग इफेक्ट और इलेक्ट्रिक पावर का डेफिनेशन पढ़ा, किस प्रकार से हीट आपका क्रिएट होता है ये हमने देखा। ये आपका फर्स्ट चैप्टर जो electric current है ये आपका यहाँ पे समाप्त होता है। इससे कुछ न्यूमेरिकल मैं आपको आगे दूंगा और अभी आपको होमवर्क दिया जाएगा समर वेकेशन के लिए फर्स्ट चैप्टर से electric current से, वो आपको टोटल तैयार करना है। ठीक, thank you.